कोई है जो प्यार के स्कूल में दाखिला करवा रहा है और कोई है जो वहाँ से अपनी टीसी कटवा रहा है। नमस्कार, जय हिंद मित्रों। मैराथन मनोविज्ञान के छियासठ नंबर सीरीज़ के अंदर आपका स्वागत है। बिना किसी देरी के प्रारंभ करते हैं। आप लाइक करना भूल जाते हैं तो लाइक कर दें, शेयर कर दें। कल वाली सीरीज में सवाल पूछा गया था कि निम्नांकित में से थॉर्नडाइक के अनुसार अधिगम का प्राथमिक नियम है, तो कुछ एक ने उत्तर दिया था, बाकी देखने वाले पता नहीं उत्तर देते क्यों नहीं, वो उनकी इच्छा। उत्तर था अभ्यास का नियम, बाकी ये तीन नहीं है। आगे बढ़ते हैं। आज की सीरीज में पहला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सी मुख्य प्रक्रिया बांडुरा के सामाजिक संज्ञानात्मक सिद्धांत में सम्मिलित नहीं है? कौन सी प्रक्रिया जो बांडुरा का सामाजिक संज्ञानात्मक सिद्धांत उसमें सम्मिलित नहीं है? अनुभवनात्मक, अवधानात्मक, धारणात्मक या फिर अभिप्रेरणात्मक। तो प्रथम सवाल का उत्तर हो जाएगा ए। प्रथम का क्या हो जाएगा? ए। ये यहाँ पर अनुभवनात्मक सम्मिलित नहीं है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। कोहलर यह सिद्ध करना चाहता है कि सीखना एक ऐसी स्थिति है जिसमें व्यक्ति पशु से श्रेष्ठ है। क्या यह सिद्ध करना चाहता है? स्वायत्त यादृच्छिक क्रिया है, संज्ञानात्मक कार्य है या सीखना परिस्थिति के विभिन्न अंगों का प्रत्यक्षीकरण है? तो कोहलर बताइए क्या सिद्ध करना चाहता है? दो के अंदर उत्तर हो जाएगा सी। कोहलर यह सिद्ध करना चाहता है कि जो सीखना है वो क्या है? संज्ञानात्मक प्रक्रिया है। आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल, निम्न में से किसने सामाजिक रचनावाद दर्शन पर अत्यधिक बल दिया? किसने सामाजिक रचनावाद दर्शन पर अत्यधिक बल दिया? वाइगोत्स्की ने, पियाजे साहब ने, डेवी ने या फिर कोहलबर्ग ने? तो तीन का उत्तर हो जाएगा ए। वाइगोत्स्की ने सामाजिक रचनावाद दर्शन पर अत्यधिक जो बल दिया। आगे बढ़ते हैं। सभी ग्रुप में व्हाट्सएप, फेसबुक जितने भी ग्रुप हैं उनमें शेयर जरूर किया करें आप। चौथा सवाल है, अभिक्षमता की परिभाषा है। अभिक्षमता की परिभाषा है व्यक्ति की विभिन्न क्षेत्रों से संबंधित समस्याओं के समाधान की योग्यता है या व्यक्ति द्वारा किसी विशेष क्षेत्र में सीखी गई या अर्जित की गई योग्यता है, व्यक्ति की किसी विशिष्ट ज्ञान और कौशल को अर्जित करने की क्षमता है या फिर व्यक्ति द्वारा किसी विशिष्ट परिस्थिति में निष्पादन करने की योग्यता है। बताइए क्या है?
तो चार के अंदर उत्तर हो जाएगा क्या? सही और सटीक परिभाषा जो है चार की सी, व्यक्ति की किसी विशिष्ट ज्ञान और कौशल को अर्जित करने की क्षमता ही क्या है? अभिक्षमता है। आगे बढ़ते हैं पांचवें सवाल की ओर। विद्यार्थी में निम्न उपलब्धि का सबसे प्रमुख कारण है। विद्यार्थी के अंदर निम्न उपलब्धि का सबसे प्रमुख कारण क्या है? निम्न बुद्धि लब्धि उसकी, या निम्न अभिप्रेरणा, प्रयासों में कमी, या असुरक्षा और चिंता। यहाँ पर मिसटाइप हो गया, असुरक्षा और चिंता। तो बताइए क्या हो जाएगा? पाँच के अंदर होगा डी। आगे बढ़ते हैं। छठा सवाल, सीखने की वह अवधि जब सीखने की प्रक्रिया में कोई उन्नति नहीं होती कहलाती है। सीखने की वो अवधि जिसकी प्रक्रिया के अंतर्गत कोई उन्नति नहीं होती। सीखने का वक्र, सीखने का पठार, स्मृति या फिर अवधान। छह के अंदर उत्तर हो जाएगा अपना क्या? बी, सीखने का पठार। आगे बढ़ते हैं। संघनन का सिद्धांत निम्न में से किसकी व्याख्या करता है? अधिगम की, स्मृति की, अभिप्रेरणा की या फिर सृजनात्मकता की। तो संघनन का सिद्धांत निम्न में से किसकी व्याख्या करता है? सात का उत्तर हो जाएगा बी। किसकी व्याख्या करता है? स्मृति की। आगे बढ़ते हैं। आठवां सवाल, अल्बर्ट बांडुरा निम्न में से किससे संबंधित है? इस सीरीज के प्रारंभ में आपने अगर ठीक से देखा है सीरीज को तो आप इसका उत्तर आसानी से दे पाएंगे, या यूं कहें कि आपको याद होगा। अल्बर्ट बांडुरा निम्न में से किससे संबंधित है? सामाजिक अधिगम सिद्धांत से, व्यवहारवादी सिद्धांत, संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत या मनोलैंगिक विकास। तो आठ का उत्तर हो जाएगा ए, सामाजिक अधिगम सिद्धांत से। आगे बढ़ते हैं। नौवां सवाल, अधिगम वक्र में पठार बनता है। अधिगम वक्र में पठार बनता है परिपक्वता के कारण बनता है या अभिप्रेरणा के कारण, थकान के कारण या अभिरुचि के कारण।
तो यहाँ पर नौ का उत्तर हो जाएगा अपने क्या? सी। अधिगम में जो वक्र बनता है वो बनता है थकान के कारण। किसके कारण? थकान के कारण। दसवां सवाल, सूझ या अंतर्दृष्टि के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? आसान सवाल है, सूझ या अंतर्दृष्टि के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? आप कमेंट करके बताइएगा इसका उत्तर। थॉर्नडाइक, गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिक, हेगार्ट या स्किनर। अभी तक भी लाइक नहीं किया तो कर दीजिए, सभी मित्रों को शेयर कर दीजिए और पहली बार ये चैनल पर वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी क्लिक कर लेना ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन है जो आपको मिलती रहे। जय हिंद।